Hello everyone and welcome to DSGuruji. इस वीडियो में हम जानेंगे राजस्थान के इतिहास के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को, और वो टॉपिक है राजस्थान में किसान आंदोलन। राजस्थान में किसान आंदोलन एक ऐसा टॉपिक है जिससे एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस बनने की 100% संभावनाएं होती हैं। ये संभावना इसलिए होती हैं कि ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अभी तक एक भी एग्जामिनेशन ऐसा नहीं हुआ जिसमें एक से ज़्यादा क्वेश्चंस इसके नहीं बने हों। मिनिमम एक क्वेश्चन तो इसका हर एग्जामिनेशन में बनता ही है। तो इस पूरे टॉपिक को ध्यान से पढ़ेंगे क्योंकि ये पूरा टॉपिक बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। राजस्थान के सभी किसान आंदोलन के बारे में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। और इसके साथ ही अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल DSGuruji को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कीजिए। हमारी वेबसाइट है www.dsguruji.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। तो शुरुआत करते हैं राजस्थान में किसान आंदोलनों की। सबसे पहले अगर बात की जाए तो राजस्थान में किसान आंदोलन क्यों हुए, क्या इसका रीजन था जिसके कारण राजस्थान में किसान आंदोलन हुए? तो राजस्थान में किसान आंदोलन इसलिए हुए, राजस्थान में जो किसान थे, जो मध्यम वर्ग के किसान थे और जो छोटे वर्ग के किसान थे, उनके पास पर्याप्त आर्थिक व्यवस्थाएं नहीं थी। आर्थिक व्यवस्थाएं नहीं थी तो उन्हें ऋण लेना पड़ता था और वो ऋण लिया करते थे जागीरदारों से। जब वो जागीरदारों से उच्च ब्याज दरों पर ऋण लेते थे तो उनके वो बाद में उसके ऋण को नहीं चुका पाते थे, ब्याज दरें बहुत ज़्यादा होने के कारण। तो इसी तरह से वो इनके ऋण के चक्र में बार बार फंसते जाते थे। जिसके कारण जो जागीरदार वर्ग होता था वो किसानों का आर्थिक शोषण करता था। किसानों के इसी आर्थिक शोषण बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो बढ़ते आर्थिक शोषण को देखते हुए बाद में किसानों के द्वारा आंदोलन किए गए और वो बहुत सारे आंदोलन राजस्थान के बहुत सारे क्षेत्रों में चले थे। तो उन सभी आंदोलनों को अपन इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो जानते हैं राजस्थान के किसान आंदोलनों के बारे में। सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण ही ये आंदोलन है बिजोलिया किसान आंदोलन। इसका टाइमिंग आपको ध्यान रखना है, 1897 से लेकर 1941 तक ये चला था। राजस्थान का बिजोलिया किसान आंदोलन भारत का प्रथम अहिंसात्मक और असहयोगात्मक किसान आंदोलन बिजोलिया किसान आंदोलन था। राजस्थान का ही नहीं, ये इंडिया का फर्स्ट किसान आंदोलन था, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और ये अहिंसात्मक था, यानी कि इसमें हिंसा का सहारा नहीं लिया था और असहयोगात्मक था। ये दोनों बातें आपको इसकी ध्यान रखनी है। हिंसा नहीं हुई थी और असहयोग का प्रदर्शन उन्होंने किया था। इस तरह से ये आंदोलन चला था। बिजोलिया किसान आंदोलन का सफल नेतृत्व किया था विजय सिंह पथिक ने, जिसके बारे में आपने पढ़ा भी होगा। विजय सिंह पथिक, इन्होंने बिजान, बिजोलिया कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया था। विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया के आंदोलन का नेतृत्व किया था 1916 में। 1916 में इन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। जबकि बिजोलिया किसान आंदोलन स्टार्टिंग कब से हुई थी इसकी? 1897 से, लेकिन उन्होंने नेतृत्व किया था 1916 से। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। बिजोलिया किसान आंदोलन को भारत का एकमात्र पंच बोर्ड किसान आंदोलन भी बोला जाता है। भारत का एकमात्र पंच बोर्ड किसान आंदोलन है ये भारत का।
केवल राजस्थान का ही नहीं, पूरे भारत का ये एकमात्र पंचबोर्ड किसान आंदोलन है। विजय सिंह पथिक का मूल नाम की अगर बात की जाए तो इन्हें भूप सिंह के नाम से जाना जाता था। बाद में इनको विजय सिंह के नाम से जाना जाने लगा। विजय सिंह पथिक जो थी बिजोलिया किसान आंदोलन में भाग लेने से पहले टाटगढ़ अजमेर में नजरबंद थे। जब इन्होंने किसान आंदोलन में भाग लिया था, नहीं लिया था, उससे पहले ये टाटगढ़ में अजमेर में नजरबंद थे। बिजोलिया किसान आंदोलन के मुख्य कारणों में चवरी कर और तलवार बधाई नामक करों से उपजा कृषक असंतोष था। चवरी कर किसानों से लिया जाता था, तलवार बंधाई नामक कर किसानों से लिया जाता था। तो ये जो कर था वो किसानों के लिए बहुत ज़्यादा भारी हो रहा था, इस वजह से किसानों में असंतोष था, इस वजह से ये आंदोलन शुरू हुआ था। चौरी कर किसानों द्वारा अपनी पुत्री के विवाह के अवसर पर प्रति विवाह पाँच रुपये दिया जाने वाला कर था, जो ठाकुर किशन सिंह द्वारा 1903 में लगाया गया था। एक ठाकुर है, ठाकुर का नाम है किशन सिंह, जिसके द्वारा 1903 में चौरी कर लगाया गया था। ये एक ऐसा कर होता था जब किसानों की बेटी का विवाह होता था, पुत्री का विवाह होता था, तो उस अवसर पर उन्हें पाँच रुपये प्रति विवाह दिया जाता था। अगर किसी किसान के चार या पांच बेटियां हैं तो five into five into equal to twenty five यहाँ पर उनको कर देना होगा। और उस समय ट्वेंटी फाइव रुपीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखते थे, इसीलिए किसानों के अंदर असंतोष था। इसके अलावा एक दूसरा कर भी जागीरदार के उत्तराधिकारी हेतु वसूला गया था और वो कर था तलवार बंधाई। तलवार बंधाई कर था और ये भी स्टार्ट किया गया था पृथ्वी सिंह के द्वारा। ठाकुर पृथ्वी सिंह के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया था। पहले वाला कर स्टार्ट किया गया था ठाकुर किशन सिंह के द्वारा चौरी कर, और ठाकुर पृथ्वी सिंह के द्वारा किया गया था तलवार बंधाई कर, जिसमें 1906 में ये लगाया गया था। विजय सिंह पथिक को किसान आंदोलन का जनक भी कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले किसान आंदोलन बिजोलिया किसान आंदोलन हुआ तो उसमें इन्होंने नेतृत्व किया, इस वजह से इन्हें किसान आंदोलन का जनक कहा जाता है। राजस्थान केसरी और नवीन राजस्थान नामक समाचार पत्रों का बिजोलिया किसान आंदोलन में महत्वपूर्ण योगदान था। दोनों ही समाचार पत्रों के संपादक विजय सिंह पथिक थे। ये बात आपको पूर्ण तरह ध्यान रखनी है। आर एस एग्जामिनेशंस में भी ये क्वेश्चन आ चुका है कि जो राजस्थान केसरी समाचार पत्र है और जो बिजोलिया आंदोलन से संबंधित जो राजस्थान केसरी समाचार पत्र है और नवीन राजस्थान नामक जो समाचार पत्र है, ये किससे संबंधित है और ये किससे संबंधित है और इनके संपादक कौन थे? तो इस समाचार पत्रों के संपादक विजय सिंह पथिक थे और इन्होंने बिजोलिया किसान आंदोलन में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया था। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना हुई थी 1919 में वर्धा महाराष्ट्र में विजय सिंह पथिक ने इसकी स्थापना की थी, तो ये भी ध्यान रखना है। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना वर्धा महाराष्ट्र में की गई विजय सिंह पथिक के द्वारा, जिन्हें किसान आंदोलन का जनक कहा जाता है, और इसकी स्थापना हुई थी 1909 में, यानी कि 1919 में। इसके बाद आता है दूसरा और महत्वपूर्ण किसान आंदोलन, पहला बिजोलिया और दूसरा है बेगू। बेगू किसान आंदोलन स्टार्ट हुआ था 1921 से 1923 तक ये चला था।
1921 से 1923 तक। इस किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था रामनारायण चौधरी ने। एग्जामिनेशंस में आप जब भी क्वेश्चन पेपर्स को देखोगे, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर्स को देखोगे, तो आपको ये विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी, ये नाम आपको हर एग्जामिनेशन पेपर में जरूर मिलेंगे, तो इनके नाम आपको ध्यान रखने हैं। बिजोलिया किसान आंदोलन का जो नेतृत्व किया था वो विजय सिंह पथिक ने किया था और इस आंदोलन का नेतृत्व किया था बेगू किसान आंदोलन का, वो किया था रामनारायण चौधरी ने। इसमें तरुण राजस्थान नामक समाचार पत्र का महत्वपूर्ण योगदान रहा था। ध्यान रखिएगा, आप एक टेबल बनाकर भी लिख सकते हो नेतृत्व किसने किया था, न्यूज़पेपर कौन-कौन से थे, ऐसे टेबल बनाकर लिखोगे तो आपको बहुत जल्दी याद हो जाएगा। और इसमें जो समाचार पत्र है वो है तरुण राजस्थान, उसमें नवीन राजस्थान था और राजस्थान केसरी था, और इसमें है तरुण राजस्थान। इस किसान आंदोलन में मेवाड़ रियासत ने किसानों की समस्याओं के हल हेतु ट्रेंच आयोग का गठन किया। मेवाड़ रियासत के द्वारा इस आंदोलन में ट्रेंच आयोग का गठन किया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। बेगू किसान आंदोलन में 1921 में मेनाल किसान सभा में किसानों और ठाकुर अनूप सिंह के मध्य हुए समझौते को बोल्शेविक समझौता कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आईएएस प्री के एग्जामिनेशंस में भी ये क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान रखिएगा। जो बेगू किसान आंदोलन है इसमें 1921 में मेनाल किसान सभा में किसानों और ठाकुर अनूप सिंह के बीच एक समझौता हुआ था और इस समझौते को कहा जाता है बोल्शेविक समझौता। ध्यान रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। बेगू किसान आंदोलन गोविंदपुरा हत्याकांड के लिए विख्यात रहा है। 13 जुलाई 1923 को भीलवाड़ा जिले में हुए इस हत्याकांड में रूपाजी धाकड़ और कृपाजी धाकड़ शहीद हो गए थे। इस हत्याकांड के चलते भी ये किसान आंदोलन बहुत ज्यादा प्रसिद्ध रहा है, क्योंकि यहाँ पर भीलवाड़ा जिले में हत्याकांड हुआ था जिसमें रूपाजी धाकड़ और कृपाजी धाकड़ दोनों शहीद हुए थे और ये हत्याकांड हुआ था 13 जुलाई 1923 को, तो ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद किसान आंदोलन आता है बूंदी किसान आंदोलन, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट किसान आंदोलन है। वो पहले वाला जो बेगू किसान आंदोलन था उसका नेतृत्व किया था राम नारायण चौधरी ने। अब जो बूंदी किसान आंदोलन आया है इसका जो नेतृत्व करने वाले हैं नानक जी भील डाबी हत्याकांड बूंदी किसान आंदोलन का प्रमुख शहीद था। नानक जी भील को राजस्थान का प्रमुख शहीद बोला जाता है। बूंदी किसान आंदोलन बरड़ क्षेत्र के किसानों ने किया था। अब ये आपको ध्यान रखना है, ये नानक जी भील डाबी हत्याकांड इसमें हुआ था और इसमें जो प्रमुख शहीद थे वो थे नानक जी भील, इसी कारण इनको राजस्थान का प्रमुख शहीद बोला जाता है। ध्यान रखिएगा, ये आंदोलन स्टार्ट हुआ था बरड़ क्षेत्र में। बूंदी किसान आंदोलन लगभग 17 वर्ष तक चला, बहुत कम टाइमिंग तक ये नहीं चला, 17 वर्ष तक ये किसान आंदोलन चला था, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। माणिक्यलाल वर्मा ने बिजोलिया किसान आंदोलन के दौरान पंछीड़ा गीत एवं नानक जी भील की स्मृति में अर्जी नामक गीत की रचना भी की थी। इसके बाद है बूंदी किसान आंदोलन मुख्यतः राज्य प्रशासन के विरुद्ध था, जबकि मेवाड़ में किसानों ने अधिकांशतः जागीर व्यवस्था का विरोध किया था। बूंदी किसान आंदोलन में स्त्रियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये भी क्वेश्चन आ जाता है एग्जामिनेशंस में कि वो कौन सा किसान आंदोलन था जिसमें महिलाओं ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, तो वो किसान आंदोलन था बूंदी किसान आंदोलन। और ये किसान आंदोलन राज्य प्रशासन के विरुद्ध था, जबकि जो किसान आंदोलन हुए हैं मैक्सिमम वो जागीर व्यवस्था के विरुद्ध थे। 1922 ईस्वी में बूंदी किसान आंदोलन की शुरुआत लगान व बेगार के विरोध में हुई थी। बूंदी व बिजोलिया के बीच पथरीला व कठोर भाग बरड़ कहलाता था। यद्यपि बेगू में भी बिजोलिया का पड़ोसी ठिकाना था, किंतु बरड़ की सीमाएं बिजोलिया के साथ सटी हुई थी। 1922 में बूंदी रियासत में बरड़ के किसानों द्वारा भंवरलाल सैनी के नेतृत्व में बरड़ किसान आंदोलन किया गया था 1922 में। और नेतृत्व किसने किया था? भंवरलाल सैनी ने। और बरड़ किसान आंदोलन स्टार्ट हुआ बूंदी रियासत में। बूंदी आंदोलन का नेतृत्व पंडित नैनू राम शर्मा ने किया था। अब आपको ये बात ध्यान रखनी है, आर एस प्री 2018 के एग्जामिनेशंस में भी इनके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है कि पंडित नैनू राम शर्मा के द्वारा कौन से किसान आंदोलन का नेतृत्व किया गया है, तो वो बूंदी किसान आंदोलन का नेतृत्व किया है इन्होंने 1926 में इन्होंने नेतृत्व किया था। बूंदी में स्थानीय आंदोलन का नेतृत्व स्वामी नित्यानंद ने किया था। बूंदी में स्थानीय आंदोलन का नेतृत्व किया गया था स्वामी नित्यानंद के द्वारा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। इस आंदोलन में महिलाओं का नेतृत्व अंजना चौधरी ने किया था। महिलाओं की प्रमुख भूमिका थी और जिस महिला ने महिलाओं का नेतृत्व किया था वो थी अंजना चौधरी, ध्यान रखना है। इसके बाद है तरुण राजस्थान, नवीन राजस्थान, राजस्थान केसरी प्रताप आदि समाचार पत्रों में आंदोलनकारियों पर किए जा रहे जुल्मों का व्यापक रूप से प्रचार हुआ। 2 अप्रैल 1923 ईस्वी में बूंदी के डाबी नामक स्थान पर किसानों का सम्मेलन हुआ, जहां पर पुलिस अधीक्षक इकराम हुसैन ने गोली चला दी, जिससे नानक जी भील व देवीलाल गुज्जर घटनास्थल पर झंडा गीत गाते हुए शहीद हो गए। तो यह आपको ध्यान रखनी है, कौन शहीद हुआ था इसमें? देवीलाल गुज्जर। और ये कौन सा गीत गाते हुए शहीद हुए थे? तो वो गीत था झंडा गीत गाते हुए ये शहीद हुए थे नानक जी भील व देवीलाल गुज्जर। और गोली जिसके द्वारा चलाई गई थी, गोली चलाई गई थी इकराम हुसैन के द्वारा 1923 में, सेकेंड ऑफ अप्रैल 1923। डाबी नामक स्थान वर्तमान में बूंदी जिले में स्थित है। माणिक्यलाल वर्मा ने नानक भील की स्मृति में अर्जी शीर्षक से एक गीत लिखा जो आंदोलनकारियों ने के लिए प्रेरणा का स्रोत बना। इसके बाद आता है मारवाड़ किसान आंदोलन। ये बहुत ही महत्वपूर्ण किसान आंदोलन है। 1923 में मारवाड़ किसान आंदोलन स्टार्टिंग हुई और ये हुई थी जोधपुर से, इसीलिए इसको मारवाड़ किसान आंदोलन कहा जाता है। मारवाड़ किसान आंदोलन का सूत्रधार मोतीलाल तेजावत थे और इसको चलाने वाले थे जयनारायण व्यास। तो ध्यान रखिएगा, इसको चलाने वाले जयनारायण व्यास थे, लेकिन इसके सूत्रधार थे मोतीलाल तेजावत। तो दोनों में आप कंफ्यूज ना होइएगा। 1923 ईस्वी में जयनारायण व्यास ने जोधपुर में मारवाड़ हितकारिणी सभा का गठन किया। ये भी क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आता है कि जो मारवाड़ हितकारिणी सभा है उसका गठन किसने किया था, तो ये किया था जयनारायण व्यास ने और इसका गठन किया गया था 1924 में।
इसके माध्यम से मारवाड़ के किसानों को लागतों व बेगारों के विरुद्ध जागरूक बनाने का प्रयास शुरू किया गया था। मारवाड़ हितकारिणी सभा को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। जो मारवाड़ी हितकारिणी सभा बनाई गई थी उसे गैर कानूनी घोषित कर दिया गया है। मंडोर किसान आंदोलन, मंडोर किसान आंदोलन ये जिनके नेतृत्व में चला था उनका नाम है चंदमल बहड़, इनके नेतृत्व में चला था और ये हुआ था 1928 से 1940 तक। इसके बाद हुआ है तोल आंदोलन, ये 1920-21 ईस्वी में इस आंदोलन की शुरुआत जोधपुर में चांदमाल सुराना ने की थी। ध्यान रखिएगा, चांदमल सुराना ने इसकी शुरुआत की थी। मारवाड़ में 100 तोले का एक शेर होता था, लेकिन राज्य सरकार ने ब्रिटिश भारत की तरह 80 तोले का एक शेर कर दिया, जिससे जनता में आक्रोश फैल गया। पहले क्या होता था, मारवाड़ में 100 तोले का एक शेर होता था, एक शेर होता था, लेकिन जब ब्रिटिश सरकार ने 80 तोले का एक शेर किया तो मारवाड़ में भी 80 तोले का एक शेर कर दिया। तो इससे क्या हुआ, जो वहाँ की जनता थी उसमें आक्रोश फैल गया और उसके बाद तोल आंदोलन किया गया। चंदमल सुराना ने मारवाड़ सेवा संघ के माध्यम से इसके विरोध में हड़ताल का आह्वान किया, जिससे सरकार को झुकना पड़ा। वो नया तोल जारी करने का निर्णय रद्द कर दिया। इसके बाद है डाबडा हत्याकांड। डाबडा हत्याकांड हुआ शासन की दमनात्मक नीतियों के विरोध में मारवाड़ लोक परिषद और किसान सभा का संयुक्त अधिवेशन हुआ था थर्टीन ऑफ मार्च 1947 को। डीडवाना के पास डाबडा गांव में आयोजित हुआ, जिस पर ठिकाने के जो अनुचर हैं और जो जागीरदार हैं उन्होंने हमला कर दिया। मथुरादास माथुर डाबडा इसके मुख्य आयोजक थे, इसी के कारण इसको कहा जाता है डाबडा हत्याकांड। डाबडा में आयोजित किसान सम्मेलन में भाग लेने जा रहे लोक परिषद व किसान सभा के नेताओं को जागीरदार के लोगों ने घेर कर मारा पीटा। वो डाबडा में पन्ना राम चौधरी को शरण देने के कारण मार दिया गया। इसमें चुन्नीलाल शर्मा, रूघा राम चौधरी, रामनारायण चौधरी, पन्नाराम चौधरी, जग्गू जाट व जागीरदारों में मेहताब सिंह आंदोलन के दौरान शहीद हो गए। मुंबई से प्रकाशित वंदे मातरम, जयपुर के लोकवाणी, जोधपुर के प्रजा सेवक, दिल्ली के हिंदुस्तान टाइम्स अखबारों ने इस हत्याकांड की घोर निंदा की। इसके बाद है चंदावल की दुखद घटना हुई 1942 ईस्वी में। 28 मार्च 1942 का मांगीलाल नामक लोक परिषद के सदस्य ने उत्तरदायी सरकार दिवस मनाने के लिए आसपास के सदस्यों को चंदावल में आमंत्रित किया। यहाँ के ठाकुरों ने उनके आयोजन को न होने दिया और सोजत में आने वाले लोगों पर लाठीचार्ज करवाया, जिनमें कई व्यक्ति घायल हुए। मिठा लाल, मांड, मारक, मारकंडेश्वर, विजय शंकर, रामशोक, चांदमल, हरिराम आदि को गहरी चोटें लगी और उन्हें जोधपुर के राजकीय अस्पताल में भर्ती करवाया। फिर आता है एक बहुत ही महत्वपूर्ण किसान आंदोलन, उसका नाम है नीमू चना और इसकी टाइमिंग रही है 1923 टू 1924। अलवर किसान आंदोलन 14 मई 1925 को गठित नीमूचना हत्याकांड के लिए प्रसिद्ध है।
31 मई 1925 को नीमूचाणा हत्याकांड तरुण राजस्थान समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ था। ध्यान रखिएगा, ये प्रकाशित हुआ था तरुण राजस्थान नामक समाचार पत्र में। नीमूचाणा हत्याकांड को महात्मा गांधी ने दोहरी डायर शाही और जलियांवाला बाग हत्याकांड से भी अधिक बुरा बताया है। अलवर में 80% भूमि खालसा के अंतर्गत थी, जबकि 20% भूमि जागीरदारों के नियंत्रण में थी। अलवर में अधिकांश किसानों को खालसा क्षेत्रों में स्थायी भू राजस्व के अधिकार प्राप्त थे, जिन्हें विश्वेश्वरी के नाम से जाना जाता था। अलवर में भू राजस्व की सबसे गलत पद्धति इजारा पद्धति लागू थी, जिसके तहत ऊंची बोली बोलने को निश्चित भूमि निश्चित अवधि के लिए दे दी जाती थी। 1876 ईस्वी में ब्रिटिश पद्धति पर अलवर में पहला भूमि बंदोबस्त किया गया। नीमूचाणा किसान आंदोलन अलवर में हुआ। नीमूचाणा गांव वर्तमान में अलवर जिले की बानसूर तहसील में है, ध्यान रखिएगा। 1923 ईस्वी में अलवर के शासक जय सिंह के द्वारा किसानों पर कर लगाए गए और इसके कारण इस आंदोलन की शुरुआत हुई। ध्यान रखिएगा, जय सिंह के द्वारा कर लगाए गए और वहीं से इस आंदोलन की स्टार्टिंग हो गई। इजारा पद्धति इसमें एक होती थी, इसमें ऊंची बोली बोलने वाले को निश्चित भूमि निश्चित अवधि के लिए दिया जाता था, इसी को बोला जाता है इजारा पद्धति। ध्यान रखिएगा। नीमूचाणा गांव के किसान रघुनाथ की पुत्री सीता देवी 14 मई 1925 ईस्वी को नीमूचाणा गांव में महिलाओं का नेतृत्व करते हुए किसानों को ललकार रही थी कि हम किसी भी हालत में ठिकाने को अधिक लगान नहीं देने देंगे। 1924 में नीमूचाणा आंदोलन की समस्या को माधव सिंह और गोविंद सिंह ने पुकार नामक पुस्तक के माध्यम से उठाया। 14 मई 1925 ईस्वी को लगभग 800 किसान नीमूचाणा में इकट्ठे हुए, जिन पर अंग्रेज कमांडर छज्जू सिंह ने गोलियां चला दी, जिसमें लगभग 100 लोग शहीद हुए तथा संपूर्ण गांव को गांव राख को राख दो गया। इसके बाद है छज्जू सिंह। छज्जू सिंह को राजस्थान का जनरल डायर कहा जाता है। महात्मा गांधी ने पत्रिका यंग इंडिया में नीमूचाणा कांड की जलियांवाला बाग हत्याकांड से विभत्स कहते हुए दोहरे हत्याकांड की इसमें संज्ञा दी है। तरुण नवीन राजस्थान जो विजय सिंह पथिक के द्वारा स्टार्ट किए गए थे, वो प्रताप जो गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा स्टार्ट किए गए थे, इन्होंने नीमूचाणा घटना को प्रकाशित किया न्यूज़पेपर में। इसे जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद आता है शेखावटी किसान आंदोलन। शेखावटी किसान आंदोलन के दौरान रामनारायण चौधरी ने दिल्ली हेराल्ड का प्रमुखता से प्रयोग आंदोलन को प्रभावी मुद्दा बनाने के लिए किया था। सरदार हरलाल सिंह जाट किसान आंदोलन शेखावटी सीकर के ख्याति प्राप्त नेता थे। 1921 ईस्वी में शेखावटी क्षेत्र में चिड़ावा सेवा समिति के गठन के पश्चात आंदोलन की शुरुआत मानी जाती है और शेखावटी क्षेत्र में रामनारायण चौधरी ने किसानों में जागृति पैदा की। इस क्षेत्र में किसान आंदोलन का श्री गणेश सीकर ठिकाने से हुआ। शेखावटी किसान आंदोलन का निर्णायक दौर रहा था। 1931 से 32 में चला तथा 1934-35 में सभी ठिकानों पर गतिशील हो गया। शेखावटी किसान आंदोलन हाउस ऑफ कॉमन में भारी बहस का मुद्दा बना। इसे उठाने वाले लॉरेंस थे।
ध्यान रखिएगा, हाउस ऑफ कॉमन्स में भी ये भारी मुद्दा बना और इसे उठाने वाले थे लॉरेंस। इस किसान आंदोलन के तहत मंडावा ठिकाने में देवी बख्श के ने नागरिक अधिकारों को घोषणा की थी। शेखावटी जगत आंदोलन का नेतृत्व पंडित नरोत्तम लाल जोशी ने किया। शेखावटी में पांच प्रमुख ठिकाने बिसाऊ, डूंडलोद, मंडावा, मलसीसर व नवलगढ़ थे। इन ठिकानों, इन पांच ठिकानों को पंचमाणे कहा जाता है। इसके बाद है सीकर किसान आंदोलन। सीकर किसान आंदोलन की स्टार्टिंग हुई थी 1922 ईस्वी में। सीकर के नए राजा ठाकुर कल्याण सिंह द्वारा 25 से 50% तक भूमि लगान वसूल करने के साथ ही सीकर में किसानों का ये आंदोलन हुआ था। अक्टूबर 1925 में अखिल भारतीय जाट महासभा का अधिवेशन अजमेर के समीप पुष्कर में आयोजित हुआ। अखिल भारतीय जाट महासभा के सहयोग से 1931 ईस्वी में सीकर के जाटों ने राजस्थान जाट क्षेत्रीय सभा की स्थापना की। 1932 में बसंत पंचमी के पर्व पर जाट सभा का आयोजन किया। इसमें 60,000 जाट सम्मिलित हुए। सितंबर 1933 में पलसाना में जाट सभा का आयोजन किया गया। गोविंदम हनुमानपुरा एक स्वतंत्रता सेनानी शेखावटी किसान आंदोलन का नेता था। 25 अप्रैल 1934 को सीकर के कटराथल में सरदार हरलाल की पत्नी किशोरी देवी जाट ने 10,000 महिलाओं के नेतृत्व में विशाल महिला आंदोलन आयोजित किया। इस सम्मेलन में उत्तमा देवी के द्वारा भाषण दिया गया था। शेखावटी किसान आंदोलन के प्रमुख केंद्र पलसाना, कट कटराथला, गोठड़ा व कुंदन गांव थे जो सीकर में पड़ते हैं। इसके बाद है खुड़ी गोली कांड। इस बीच हुआ था 1935 में। सीकर के खुड़ी गांव में किसानों पर कैप्टन वेब ने लाठीचार्ज कराया, जिसमें चार किसान मारे गए। खुड़ी कांड का प्रकाशन खंडवा से प्रकाशित समाचार पत्र कर्मवीर में हुआ था, ये भी ध्यान रखना है। इसी बीच एक और गोली कांड हुआ था, कूदन गोलीकांड। सीकर ठिकाने के विशेष अधिकारी वेब ने अप्रैल 1935 ईस्वी को कूदन व गोठड़ा भुकरान गांव पर धावा बोल दिया था। किसानों का नरसंहार किया और चार लोग इसमें मारे गए। कूदन गांव का हत्याकांड इतना विवश था कि ब्रिटेन की संसद के महत्वपूर्ण सदन हाउस ऑफ कॉमन्स में भी इस पर चर्चा हुई थी। 26 मई 1935 ईस्वी को सीकर दिवस मनाया गया। इसके बाद है जाट प्रजापति महायज्ञ। ठाकुर देशराज के निर्देशन में सीकर में 1935 ईस्वी में बीसवीं सदी का सबसे बड़ा विराट महायज्ञ का आयोजन हुआ, जिसमें 100 मन घी की आहुति दी गई और इसमें 35 लाख लोगों ने भाग लिया था। जयसिंहपुरा कांड 1934 ईस्वी में ठाकुर ईश्वरी सिंह ने जयपुर के जयसिंहपुरा गांव में किसानों की किसानों पर गोलियां चलाई थी। इस कांड को जयसिंहपुरा किसान हत्याकांड के नाम से जाना जाता है। इस हत्याकांड के पश्चात ईश्वरी सिंह व उसके साथियों पर मुकदमा चलाया गया था और उन्हें सजा भी हुई थी। ध्यान रखिएगा, जयपुर राज्य में प्रथम मुकदमा था और जिसमें जाट किसानों के हत्यारों को सजा दिलाने का संभव हो सका और दैनिक अर्जुन ने इस दशा का भयावह ब्यौरा दिया था। 1934 में जयसिंहपुरा शहीद दिवस मनाया गया। जयपुर प्रशासन ने पुलिस महानिरीक्षक एफ एस यंग को इस कांड की जांच के लिए भेजा था।
इसके बाद अन्य जो प्रमुख हत्याकांड हुए वो हुए हैं जयसिंहपुरा हत्याकांड, जिसके बारे में अपन पढ़ चुके हैं, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून 1934 को हुआ। खुड़ीगांव हत्याकांड, जिसके बारे में भी अपन पढ़ चुके हैं, twenty five of March 1935 को हुआ। कुंदन हत्याकांड 26 मई 1935 को, इसका हत्याकांड ने शेखावटी किसान आंदोलन को राष्ट्रीय भर में चर्चा का विषय बना दिया। अलवर किसान आंदोलन, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण किसान आंदोलन है। इसकी शुरुआत हुई थी 1931 में और इसकी शुरुआत हुई थी जंगली सूअरों के रोधों में पाला जाता था, जिनको रियासत की पाबंदी के कारण मारा नहीं जा सकता था। जंगली सुअर फसलों को नष्ट कर देते थे, अतः किसानों का आंदोलन ने रास्ता किसानों ने आंदोलन का रास्ता अपनाया। परिणाम स्वरूप अलवर महाराजा ने सूअरों को मारने की आज्ञा दे दी तथा रोधों को हटा दिया गया। इसके बाद स्टार्ट हुआ मेव किसान आंदोलन। मेव किसान आंदोलन स्टार्ट हुआ था सन 1923 और 1924 में। इसको लागू किया गया भू राजस्व बंदोबस्त किसानों में असंतोष उत्पन्न कराने वाला सिद्ध हुआ। 1932 में मेव किसान आंदोलन मेवात में मोहम्मद अली के नेतृत्व में स्टार्ट हुआ। ध्यान रखेगा, मेवात अलवर भरतपुर का क्षेत्र आता है और ये स्टार्टिंग हुई थी मोहम्मद अली के नेतृत्व में। मेव किसान आंदोलन की समाप्ति हुई थी 1934 ईस्वी में और अलवर के महाराजा जय सिंह को देश निकाला दे दिया गया। 26 फरवरी 1944 को अलवर में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। 5 फरवरी 1947 को भरतपुर में प्रजा परिषद के नेतृत्व में बेगार विरोधी दिवस भी मनाया गया। मेवाड़ में मेवाड़ का जाट जाट किसान आंदोलन हुआ। ये हुआ था 22 जून 1880 में फतेह सिंह द्वारा किसानों पर कर लगाए जाने के कारण इस आंदोलन की शुरुआत हुई। यह आंदोलन चित्तौड़गढ़ के मातृकुंडिया रासमी तहसील स्थान से जाटों के द्वारा शुरू किया गया था। मातृकुंडिया को राजस्थान का हरिद्वार कहा जाता है। इसके बाद है भरतपुर का शुद्धि आंदोलन। यह आंदोलन स्टार्ट हुआ था 1928 में। भरतपुर के राजा कृष्ण सिंह ने इस आंदोलन की शुरुआत की थी। ध्यान रखिएगा, भरतपुर के राजा कृष्ण सिंह, इसके द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। ब्रिटिश सरकार ने कृष्ण सिंह को हटाकर डंकन मैकेंजी को राज्य का नया प्रशासक बना दिया, जिस कारण यह आंदोलन शुरू हुआ। इसके बाद है डोगरा कांड। ये हुआ 4 अप्रैल 1935 ईस्वी में। ज्वाला प्रसाद शर्मा ने अजमेर के पुलिस अधिकारी पी एन डोगरा की हत्या की योजना बनाई थी और इस योजना में डोगरा बच गया तथा उसका सहयोगी इंस्पेक्टर सलालुद्दीन इसमें मारा गया था। बीकानेर किसान आंदोलन 1937 ईस्वी में लालबाग के संबंध में बीकानेर में प्रथम किसान आंदोलन जगजीवन चौधरी के नेतृत्व में उदासर में शुरू हुआ। बीकानेर किसान आंदोलन को दो भागों में विभक्त किया जा किया जाता है। एक तो है प्रथम भाग गंग नहर से जुड़ा हुआ था और दूसरा भाग था जागीरी गांव से जुड़ा हुआ। बीकानेर षड्यंत्र हुआ 1931 में। इसमें दूसरे गोलमेज सम्मेलन लंदन में महाराजा गंगा सिंह भाग लेने के लिए गए थे और राजस्थान का एकमात्र राजा महाराजा गंगा सिंह जिसने 1930, 1931, 1932 के लंदन में हुए तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया। ध्यान रखिएगा आप, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तीन गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले हैं ये महाराजा गंगा सिंह और ये राजस्थान के एकमात्र राजा थे। बीकानेर रियासत ने के चंद चंदनमल बहर ने महाराजा गंगा सिंह की विरोधी नीतियों को बीकानेर दिग्दर्शन पत्रिका में छापा अतः महाराजा गंगा सिंह को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इन विरोधी नीतियों को छपने पर नीचा देखना पड़ा। इसके पश्चात चंदनमल बहड़ पर झूठा मुकदमा चलाया गया और उन्हें कठोर सजा इसमें दी गई।
इस घटना को बीकानेर षड्यंत्र के नाम से जाना जाता है। इसके बाद है राय सिंह नगर की एक घटना हुई है। बीकानेर प्रजा परिषद के नेतृत्व में दूसरा किसान आंदोलन रायसिंह नगर की घटना को लेकर हुआ। प्रजा परिषद ने 17 जुलाई 1946 ईस्वी को संपूर्ण बीकानेर राज्य में किसान दिवस मनाया गया। इसके बाद हुआ कांगड़ा कांड, कांगड़ कांड। ये बीकानेर किसान आंदोलन के इतिहास की अंतिम और महत्वपूर्ण घटना 1946 का कांड, कांगड़ कांड थी। बीकानेर के रतनगढ़ तहसील के कांगड़ गांव के जागीरदार ने 1946 ईस्वी में अकाल के बावजूद किसानों के कर वसूली का प्रयास किया, जिसके विरुद्ध किसानों ने आंदोलन किया। दूधवा खारा आंदोलन बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे एग्जामिनेशन में दो से तीन बार क्वेश्चंस बन चुके हैं, ध्यान रखिएगा। 1922 ईस्वी में बीकानेर रियासत के दूधवा खारा नामक स्थान पर यह आंदोलन चलाया गया। दूधवा खारा वर्तमान में चूरू में है। दूधवा खारा आंदोलन के हनुमान सिंह बुढ़ानिया बीकानेर रियासत के पुलिस सेवा में भर्ती थे। दूधवा खारा आंदोलन का नेतृत्व मघाराम वैद्य, रघुवर दयाल तथा हनुमान सिंह आर्य ने किया था। खेतू गांव ने दूधवा खारा किसान आंदोलन में महिलाओं का नेतृत्व किया। बीकानेर रियासत के दूधवा खारा व कांगड़ा किसानों ने जागीरदारों के अत्याचार व शोषण के विरुद्ध आंदोलन किया था। दूधवा खारा किसान आंदोलन के नेता हनुमान सिंह की जेल में 65 दिन की भूख हड़ताल के कारण डेथ हुई, ध्यान रखिएगा। तसीमो कांड 1947 ईस्वी में धौलपुर के तसीमो नामक स्थान पर एक सभा नीम के पेड़ के नीचे हुई तथा नीम पर तिरंगा फहरा गया। जब जोधपुर पुलिस इस तिरंगा को उतारने पहुंची तो पुलिस की गोली से छतर सिंह व पंचम सिंह शहीद हो गए। इस स्थान पर प्रतिवर्ष 11 अप्रैल को मेला भरता है। अब तिजारा दंगे या कांड, तिजारा में दंगे हुए 1933 में अलवर में सांप्रदायिक दंगे भड़के। लसोड़िया आंदोलन राजपूताना के दक्षिणी क्षेत्र के भीलों में जागृति हेतु संत मावजी ने यह आंदोलन चलाया था। इसके बाद है भोराईपाल घटना। भोराईपाल घटना ये हुई थी 13 जून अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। कुछ भीलों ने भोराईपाल के एक फकीर के को मौत के घाट उतार दिया था। मेयो कॉलेज बम केस, इसमें 1934 ईस्वी में वायसराय के अजमेर यात्रा के दौरान उनकी हत्या करने के इरादे से क्रांतिकारी फतेह चंद ने मेयो कॉलेज के पास हथियारों के बैग बिछाए थे। पुलिस ने इस घटना को पूर्व सूचना मिलने के कारण छापा मारकर हथियार बरामद कर लिए। इसके बाद है होर्डिंग्स बम कांड। ये हुआ था 23 ऑफ दिसंबर 1912 को। दिल्ली के तत्कालीन गवर्नर जनरल होर्डिंग्स के जुलूस पर रासबिहारी बोस की योजना के अनुसार पंजाब नेशनल बैंक की छत पर चढ़कर जोरावर सिंह भारत, बसंत कुमार विश्वास तथा अर्जुन लाल सेठी ने बम फेंका। इस कांड में अर्जुन लाल सेठी को बेलूर जेल में भेज दिया गया। इसके बाद है चूरू का धर्म स्तूप। इसके बारे में जानते हैं। 26 ऑफ जनवरी 1930 को चंद्रमल बहर तथा गोपाल दास ने चूरू के धर्म स्तूप पर तिरंगा फहराया था। बीकानेर में सामाजिक जन जागृति फैलाने वाले पंडित कन्हैया लाल ढूंढ व शिष्य गोपाल दास थे। इस सभा द्वारा लड़कियों के लिए पुत्री पाठशाला व दलितों के लिए कबीर पाठशाला शुरू की गई। रावला घड़साना आंदोलन ये हुआ था 2004 में। यह आंदोलन श्री गंगानगर जिले में हुआ। इस आंदोलन के सूत्रधार थे हेतराम बेनीवाल। इस आंदोलन के कार्यकर्ता शिवपत सिंह, मक्का सर्व, शतलेखा सिंह है। राउला घड़साना आंदोलन में चंदूलाल शहीद हुआ। राउला घड़साना आंदोलन के सर्वप्रथम केजरीवाल आयोग की स्थापना की गई। केजरीवाल आयोग के पश्चात इस जांच, इसकी जांच गोयल आयोग को सौंपी गई। तो दोस्तों ये थे राजस्थान के किसान आंदोलनों से जुड़े कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट तथ्य। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। Thank you so much. Thanks for watching.